राधे राधे मित्रों, आप सभी को पंडिताइन Chhavi Sharma की ओर से विजयदशमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। शास्त्रों में विजयदशमी को पराक्रम बढ़ाने का सर्वोत्तम दिवस माना गया है। यह दिन खास है हर प्रकार के शक्ति पूजन के लिए, खास है उन सभी दर्शकों के लिए जो जाने अनजाने कोर्ट कचहरी में फंस चुके हैं। आइए जानते हैं दशहरे पर किए जाने वाले कुछ सरल उपाय जिनसे हम सभी लाभान्वित हो सकते हैं। सबसे पहले अपने घर के ईस्ट जोन यानी पूर्व दिशा में बैठकर पूजन की तैयारी करें। अपना मुख पूर्व की ओर रखते हुए जमीन पर गेरू से लीपें, फिर गाय के गोबर से 10 छोटी-छोटी कटोरियां बनाएँ और उनके ढक्कन बनाएँ। गोबर से बने यह कटोरी और ढक्कन रावण के 10 सिरों के प्रतीक हैं। अब आपके घर में जो भी अस्त्र शस्त्र आयुध आपके रोजगार से संबंधित उपकरण हो, यानी कि पेन, पेंसिल, लैपटॉप या जो भी आपके व्यवसाय से संबंधित हो, आप उन सबको वहां साथ में रखें। अब अपराजिता का एक फूल रावण के 10 सिरों के बीच रखें और एक फूल अस्त्र शस्त्र और उपकरणों के साथ और पूजा आरंभ करें। रावण के प्रतीकात्मक सिरों में चावल, बताशा और सिक्का रखें। रोली, कुमकुम, पुष्प इत्यादि से पूजन पूरा कर अस्त्र शस्त्र उपकरणों को अपनी अपनी जगह पर सुरक्षित वापस रख दें। अपराजिता के फूलों को आज के दिन सोने की अशर्फियों का प्रतीक माना जाता है, इसलिए पूजन पूरा होने पर इन फूलों को अपने कैश बॉक्स या तिजोरी में संभाल कर आप रख दें। अगर आप किसी कोर्ट केस में उलझे हैं तो इन फूलों को अपने कचहरी के कागजातों के साथ रखकर भगवान से विजय की प्रार्थना करें। कहते हैं अपराजिता कभी भी सच्चे मनुष्य को हारने नहीं देती। आप चाहें तो दशहरे के ही दिन अपराजिता का एक पेड़ या पौधा अपने घर की उत्तर दिशा में लगा लें और हर महत्वपूर्ण कार्य के लिए जाने से पहले इसका स्पर्श करें। यह बहुत शुभ शगुन माना गया है। दशहरे के दिन शमी वृक्ष का पूजन हर मनोकामना को पूर्ण करने वाला माना गया है, इसलिए आप भी शमी के पेड़ को पूजकर 7 बार कच्चे सूत से लपेटकर पूजन करें। अब इसकी जड़ों में जल देने के साथ-साथ थोड़ा मीठा भी चढ़ाएं।
अब यहीं से थोड़ी सी मिट्टी उठाएं और लाकर एक नीले कपड़े में बांधकर अपनी तिजोरी में रखें। इस उपाय से आपकी सभी धन संबंधी समस्याएं दूर हो जाएंगी। आप सभी को एक बार फिर दशहरे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और हाँ, अगर हो सके तो आज के दिन नीलकंठ पक्षी के दर्शन ज़रूर करें, क्योंकि यह एक शुभ शगुन माना गया है। स्वस्थ रहें, खुश रहें। कुछ नई टिप्स लेकर आपकी पंडिताइन Chhavi Sharma कल फिर उपस्थित होगी।